हाय, मैं हूं विकास। तो जब भी हम case study कर रहे हैं तो कुछ एक बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले हम डीप स्टडी करें, डीप स्टडी करें टॉपिक के बारे में, टॉपिक की डीप स्टडी करें। सेकंड, आप एक माइंड मैप बनाएं। माइंड मैप कैसे बनाया जाता है हमारी प्रीवियस वीडियोस को आप देख सकते हैं। उसके बाद थर्ड, आप करें रीड करें case study को, case study को अच्छे से रीड करें और उसको उसके बाद एनालाइज करें, एनालाइज करें और मेमोराइज करें कीवर्ड को। उसके बाद आप मेमोराइज करें कीवर्ड के कौन से टॉपिक, कौन से कीवर्ड हमारी case study से थे, और आखिर में आप अपना परफेक्ट आंसर को बिल्ड करें। तो ये सभी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप किसी भी प्रकार की case study को इजीली सॉल्व कर सकते हैं, इजीली कर सकते हैं। हम शुरुआत में कुछ इजी case study लेते हैं और उसके बाद हम थोड़ा सा आगे अच्छे लेवल की case study की तरफ जाएंगे जो नॉर्मली आती है और इससे ज़्यादा टिपिकल case study आपके नॉर्मली सिलेबस में नहीं आती होती। तो देखिए, हमारे पास एक case study है। मैंने जैसे कि बताया case study को हमेशा एंड तक पढ़ें, तो हम क्वेश्चन को और case study को पहले पढ़ लेते हैं। ये सारी case study जो है हमारे प्रिंसिपल ऑफ management से रिलेटेड होंगी। तो प्रिंसिपल ऑफ management में हमारी first case study, a factory owner है, पे करता है wages which are less than the minimum wage prescribed by the government. कोई एक फैक्ट्री ओनर है और वो वेज करते हुए अपने लेबर को जो गवर्नमेंट ने प्रिस्क्राइब किया है उससे कम वेज देता है, बट ही कंपेल्स, और वो मजबूर करता है to the workers to sign the wage bill, और वेज बिल पर साइन करने के लिए वो कंपेल करता है mention in the minimum wage prescribed by the government. Government ने एक बिल दिया गया है और उस पर साइन वो करवाने की कोशिश करता है, कौन? ये फैक्ट्री ओनर। अब हमें ये हमें एक situation दी गई है, ये हमें एक case study दी गई है, हम इसे एनालाइज करते हैं और हम अपने आंसर, इसके आंसर तो अलग-अलग टाइप के बहुत सारे हो सकते हैं, बट हमें किस टाइप का आंसर देना है ये हमें बताता है यहाँ पर।
ये हमें दो बातें बताता है। पहला, आइडेंटिफाई करो the principle being violated, principle कौन सा वायलेट किया गया है। दूसरा, हमें कहता है what value are being ignored by the factory manager, factory manager ने कौन कौन सी वैल्यूज को इग्नोर किया है। अब जब आप प्रिंसिपल management से रिलेटेड आप कर रहे हैं तो हमने किया था सबसे पहले आप डीप स्टडी, क्या आप डीप स्टडी क्वेश्चन जो हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ management की कर चुके हैं? अगर कर चुके हैं तो आप माइंड मैप बनाइए। माइंड मैप में हमारे जो बिल है, आप हमारी जो वीडियो है उसका जो फ्रंट पेज है उसमें ही दिया गया है dad you see user O I C. ये जो एक लाइन है मैं बता रहा हूँ, ये आपको 14 प्रिंसिपल याद करने के लिए बड़ा ही मदद करेगा। आप वीडियो देखेंगे तो आप 14 प्रिंसिपल आसानी से याद कर सकते हैं। हमारे ये तो था हमारे पास हेनरी फेयोल के बारे में। एफ डब्ल्यू Taylor ने भी 4 प्रिंसिपल्स दिए हैं हमारे पास, जो है फर्स्ट प्रिंसिपल बड़े ही आसान से प्रिंसिपल हैं, जैसे हमारे पास science not rule of thumb और हार्मोनी नॉट डिस्कार्ड, कोऑपरेशन, ये एक्सेट्रा, इस तरह के कुछ प्रिंसिपल दिए हैं। उसने कुछ 9 टेक्निक्स भी दी हैं, वो अच्छे से याद होनी चाहिए आपको। अगर आपको अच्छे से याद है तो आप इजीली इनका आंसर कर सकते हो। देखिए हमने यहाँ पर इसको अच्छे से पढ़ लिया है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो क्योंकि यहाँ पर वेजेस की बात है और वेजेस क्या है, फेयर वेजेस होने चाहिए। तो यहाँ पर हेनरी फेयोल ने एक प्रिंसिपल दिया था जिसका नाम है remuneration. उस remuneration में, उस प्रिंसिपल में क्या कहता है, हमें पर्याप्त मात्रा में remuneration देना चाहिए, वेजेस देने चाहिए हमारे लेबर को, जिससे वो अपनी मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को मेंटेन कर सके। यहाँ पर मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ने वेज रेट प्रिस्क्राइब किया है वो मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को पूरा करता है, नॉर्मली करता ही होता है, तभी गवर्नमेंट इसको डिसाइड करती है। अगर वो उससे भी कम दे रहा है, इसका मतलब ये है कि ये उस प्रिंसिपल को वायलेट करता है जिसमें कहता है कि हम हमें एक remuneration ऐसा देना चाहिए जो मिनिमम जो लिविंग स्टैंडर्ड है उसको पूरा करे। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर रहना चाहिए वो रहना चाहिए remuneration. Remuneration मैं पूरा आंसर नहीं लिख रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको case study यहाँ समझा रहा हूँ। सेकंड हमें कहता है what value are being ignored by the factory owner. Factory owner ने कौन कौन सी वैल्यूज को इग्नोर किया है। तो बहुत सारी वैल्यूज हैं जिनमें हम कह सकते हैं सबसे पहले जो ये ओनर है अपने एम्प्लॉयज़ के प्रति ईमानदार नहीं है, डिसऑनेस्टी हम कह सकते हैं, ऑनेस्टी हम कह सकते हैं। अगर वैल्यू को इग्नोर किया गया तो ऑनेस्टी जो है हमारे ओनर ने इग्नोर किया है। और क्या हो सकता है, और हो सकता है respect about law, respect for law, यहाँ पर उसने कानून की भी इज्जत नहीं की है। इस तरह से हमारे पास दो ये जो हैं, जो वैल्यू है इग्नोर की गई हैं। तो ये हमारे पास नेक्स्ट case study है। Tech India Limited engage in manufacturing of LED bulb to save electricity in running under heavy loss. कोई यहाँ पर वोल्टेक इंडिया लिमिटेड है और वो हैवी लॉसेज में जा रही है, वो एलईडी बल्ब बना रही थी और इसके लिए वो क्या करते हैं, उनका management क्या करता है, उस management ये शिफ्ट कर देता है पूरे बिजनेस को, बैकवर्ड एरिया में शिफ्ट कर देता है जहाँ पर लेबर सस्ते हैं और अवेलेबल भी हैं, एट ए लो कॉस्ट और सस्ते में अवेलेबल है। The manager also ask to worker to work over over time without any additional payment. और ये वर्कर को कहता है कि आप ओवर टाइम भी करो कोई एडिशनल पेमेंट के बिना, एंड प्रॉमिस, उसको प्रॉमिस करता है टू इंक्रीज दी वेजेस। यहाँ पर वेजेस होना चाहिए था, इंक्रीज दी वेजेस, और वेजेस करने के लिए, वेजेस को इंक्रीज करने के लिए वो क्या कहता है, प्रॉमिस करता है for the workers after achieving its mission. वो अपने मिशन को जैसे ही पूरा कर लेंगे तो वो अपने वर्कर को कहता है कि हम यहाँ पर क्या करेंगे, लेबर का वेजेस को बढ़ा देंगे। Within a very within short period the company start earning profit, और बहुत ही कम टाइम में कंपनी जो है प्रॉफिट कमाना शुरू कर देती है। Both the management and worker honour their commitments. इस तरह से management और वर्कर जो है दोनों ही अपने कमिटमेंट को पूरा करते हैं। ये हमारी case study थी, जो मुझे कीवर्ड्स लगे मैंने उनको अंडरलाइन भी कर दिया। तो ये कहता है state the principle of management described in the above para. यहाँ पर हमने कौन से प्रिंसिपल को पूरा किया है, ये प्रिंसिपल मुझे यहाँ पर जो लगता है प्रिंसिपल जो है यहाँ पर डिसिप्लिन है। अब यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ management में हमने प्रिंसिपल यहाँ पर कौन सा है, डिसिप्लिन दिया गया है। और आगे कहता है आइडेंटिफाई टू वैल्यूज। डिसिप्लिन क्यों है? डिसिप्लिन इस वजह से है कि मैनेजर और वर्कर दोनों ने ही डिसिप्लिन में रहकर काम किया है। डिसिप्लिन ओबीडियंस यहाँ पर रहेगी, जो ऑर्गेनाइजेशन है रूल और एम्प्लॉयज़ ने सभी ने फॉलो किया है, इस वजह से यहाँ पर हम डिसिप्लिन को मानेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर कहता है आइडेंटिफाई टू वैल्यूज, वो कौन, that company want to communicate to the society. वो कौन सी सोसाइटी, अब यहाँ पर देखिए हमने कहा है जो एलईडी बल्ब्स हैं, जो एलईडी बल्ब्स बनाए जाते हैं वो सेव करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, रनिंग अंडर लो कॉस्ट, यहाँ पर जो ये रनिंग तो लॉस में जा रहा है, बट यहाँ पर जो कॉस्ट होती है उसको कम में, यानी इलेक्ट्रिसिटी जो बल्ब होते हैं वो सेव इलेक्ट्रिसिटी करते हैं। तो यहाँ पर एक इन्वायरमेंटल यहाँ पर हमारी वैल्यू आ जाती है कि इन्वायरमेंट में हम क्या करें, अच्छा हमारा और ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करें जिससे इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम हो, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम होगी तो और ज़्यादा लोगों तक इस ये फैल पाएगी, ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएगी। और इसके अलावा हमने यहाँ पर जो वर्क किया है वो बैकवर्ड एरिया में किया है। ये बैकवर्ड एरिया से क्या होता है, यहाँ पर अगर बैकवर्ड एरिया में अगर वर्क किया जाएगा तो यहाँ के लोग और ज़्यादा डेवलपमेंट करेंगे। इस तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर डेवलपमेंट ऑफ बैकग्राउंड एरिया जो है ये भी कंसर्न है। इस तरह से हमने दो जो है हमारी वैल्यूज़ कंसर्न करती हैं। आई होप ये आपको समझ आया होगा। अब हम नेक्स्ट case study की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट case study में हमें क्या कहता है, देखिए नेक्स्ट case study है हमारे पास। नेक्स्ट case study हम पढ़ लेते हैं पहले। A company is engaged in a producing green stationery products to discourage use of plastic items. ठीक है, हम यहाँ पर प्लास्टिक आइटम को डिस्करेज कर रहे हैं, हम ये मना कर रहे हैं कि हमें प्लास्टिक आइटम्स जो हैं वो यूज़ नहीं करनी चाहिए। It offers employment to people of nearby villages, और वहाँ ये अपने जो अलग जो आस पड़ोस के यहाँ पर गांव हैं उनके लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए ऑफर दी जा रही है। Shiva a worker in the production department, Shiva एक पर्सन है जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में वर्क करता है। Give a suggestion for cost reduction, और वो कॉस्ट रिडक्शन के लिए एक सजेशन देता है, which was accepted by the manager, और वो मैनेजर जो है एक्सेप्ट भी कर रहा है। देखा जाए यहाँ पर शिवा जो एक वर्कर है, एक छोटे लेवल का वर्कर है, वो अपना सजेशन दे रहा है, तो यहाँ पर जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है वो एक तरह से क्या कर रही है, मोटिवेट कर रही है, मोटिवेट कर रही है वर्कर को। कैसे मोटिवेट कर रही है, उनकी बातों को सुनकर और उनके सजेशन को एक्सेप्ट करके। इस तरह से यहाँ पर मोटिवेट किया जा रहा है। और उसके बाद यहाँ पर ये इस तरह से मोटिवेट कर रहे हैं कि शिवा, शिवा जैसे वर्कर आगे इनिशिएट लें, किसी भी काम को पूरा करने के लिए वो इनिशिएट लें। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं क्वेश्चन में आगे हमें क्या डिमांड करता है। कहता है state the principle of management describe in the above para. तो जैसे जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इनिशिएटिव ही रहेगा। तो जो मैंने जिस तरह से बताया तो प्रिंसिपल क्या रहेगा, इनिशिएटिवनेस।
initiative. आगे हम पढ़ते हैं आइडेंटिफाई टू वैल्यूज। अब कौन-कौन सी वैल्यूज हैं? वैल्यूज में अगर हम बात करें, वैल्यूज में हमारे पास जो हमारे एनवायरनमेंट के प्रति, क्योंकि हम ग्रीन्स स्टेशनरी प्रोडक्ट बना रहे हैं तो हम एनवायरनमेंट के प्रति काफ़ी मोटिवेटेड हैं कि हमारे पास यहाँ पर एनवायरनमेंट ग्रीन प्रोडक्ट बनाने से क्या होगा, पोल्यूशन कम होगा। दूसरा, यहाँ पर हम जॉब अपॉर्चुनिटी विलेज एरिया में जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर रहे हैं, ये भी एक तरह से हमारे लिए क्या है, वैल्यू है। और इसके अलावा हम जो डेवलपमेंट कर रहे हैं बैकवर्ड रीजन्स को डेवलपमेंट कर रहे हैं, जो एरिया विलेजेस होते हैं वो बैकवर्ड जो रीजन्स हैं उनको हम डेवलप कर रहे हैं। तो ये इस तरह से इस case study में हमारे पास ये रहेगा। अब ये हमारी जो case study है, मैं इस case study को काफ़ी इम्पोर्टेंट मानता हूँ और काफ़ी अच्छी case study भी है। तो देखिए कि इस case study में है क्या, हम टाइम टू टाइम अंडरलाइन करते रहेंगे अगर हमें कोई भी ऐसा लगता है। नूतन टिफिन बॉक्स सर्विस, ये बहुत ही फेमस लोग हैं, मुंबई में है, मुंबई बाय द मुंबई डब्बा वाला, और ये डब्बा वाला जो डब्बा वाला के नाम से बड़े फेमस हैं। The Dabbawalas who are soul of the entire Mumbai, बिल्कुल सही कहा, इनको इनके काम की वजह से लोगों के पास खाना पहुंचता है, टाइम पर खाना पहुंचता है, बड़े फेमस है। इन्होंने बहुत ही मैनेजमेंट एक्टिविटीज़ के लिए वर्ल्ड लेवल पे बहुत वर्क किया है। Aim to provide prompt and efficient service by the providing tasty homemade tiffin to all office goers at right time and place. इनका काम ये है कि ये चाहते हैं, इनका गोल क्या है, ये गोल कहते हैं, इनका एम ये है कि वो प्रोवाइड करें प्रॉम्प्ट सर्विस और एफिशिएंट सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे टेस्टी घर का बना खाना हर ऑफिस जाने वाले पर्सन के पास टाइम एंड, यहाँ पर मैं इसको हाईलाइट कर दूँ, टाइम एंड प्लेस, सही टाइम पर सही प्लेस पर वो पहुंच जाए। The service is uninterrupted even in the day of bad weather, चाहे मौसम खराब हो, चाहे पॉलिटिकल अनरेस्ट हो, चाहे वो सोशल डिस्टर्बेंस हो, किसी भी रीजन से आज तक यहाँ पर जो डब्बा वाला का डब्बा है वो टाइम पर ना पहुँच पाए, ऐसा नहीं हो पाया। अब आगे क्या है, recently they have started online booking, और उन्होंने ऑनलाइन बुकिंग करना शुरू किया सिस्टम थ्रू आउट देयर वेबसाइट, और उन्होंने एक वेबसाइट बनाई जिसका नाम है my Dabbawala dot com. Owing their team tremendous popularity among their happy and satisfied customer. उनके कस्टमर बहुत ही ज़्यादा, ऐसा नॉर्मली नहीं होता कि सभी कस्टमर सेटिस्फाइड हों, फिर भी इनके कस्टमर सेटिस्फाइड है। And member the Dabbawala were invited as guest lecture by the top business school. इसी वजह से टॉप बिजनेस स्कूल वालों ने, जो टॉप बिजनेस स्कूल हैं, उन्होंने उनको लेक्चर देने के लिए भी बुलाया कि वो टाइम टू टाइम हमें मैनेजमेंट स्किल सिखा सकें। हालांकि यहाँ पर डब्बा वाला जो है वो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड लोग नहीं हैं। अब हो सकता है वो उन्होंने नए पर्सन अपॉइंट कर लिए हों। Dabbawala operate in a group. जो डब्बा वाला है वो ग्रुप में करते हैं, 20 से 25 लोगों का एक ग्रुप होता है, among along with a group leader, और उनका एक ग्रुप लीडर होता है। Each group leader, each group team up with other group in order to deliver their tiffin on time. और हर ग्रुप जो है वो अदर ग्रुप के मेंबर से भी कनेक्टेड रहता है कि जिस तरह से वो एक दूसरे से कोऑपरेट करके टाइम पर खाना पहुंचा पाएँ। They are not transferred on frequent, frequent basis as they have to remember the address of their customer. कि वो अपना टाइम जल्दी से जल्दी खाना पहुंचा सके, इसलिए उनको रिमेंबर, मेमोराइज करना पड़ता है अपने कस्टमर का एड्रेस एंड देयर एड्रेस जो है उनको मेमोराइज करना पड़ता है, कस्टमर को याद करना पड़ता है। They follow certain rule for while doing the trade. वो कुछ बातें याद करते हैं, उन्होंने कुछ रूल बनाए। No alcohol during the work, शराब नहीं पी जाएगी काम के दौरान। नो लीव विदाउट परमिशन, कोई भी छुट्टी नहीं लेगा बिना परमिशन से। अगर छुट्टी लेने के लिए परमिशन ली जाए, उससे पता रहता है कि कौन वर्क पर्सन जो है वो आज नहीं आने वाला, उसके काम को मैनेज किया जा सके। Wearing the cap, white cap और वाइट कैप और वो आईडी कार्ड जरूर लेंगे, जिससे एक डिसिप्लिन बना रहे कि वो काम के प्रति काम कर रहे हैं, ड्यूटी पर हैं। Recently on the suggestion of few self motivated followmans, उनको कुछ लोगों ने सजेशन दिया। क्या सजेशन दिया कि जो उनका एक्सेसिव प्लान है, वो जो उनके टिफिन में खाना बच जाता है, वो ऐसे स्लम एरिया में वो खाना पहुंचा दें, गरीब लोगों तक वो खाना पहुंचा दें। They have instructed their customer, और इस बात के लिए उन्होंने अपने कस्टमर को इंस्ट्रक्ट किया कि अगर किसी टिफिन में खाना बच जाए तो यहाँ पर रेड डॉट, उन्होंने एक रेड डॉट लगा रखी है। टिफिन, जो टिफिन है, मान लीजिए उनका एक टिफिन है, टिफिन में ये डब्बे हैं, ये बॉक्स हैं, ये एक बॉक्स है, ये दो बॉक्स है और तीसरा बॉक्स है। किसी एक बॉक्स के नीचे उन्होंने एक रेड डॉट लगा रखा है। अगर खाने बच जाता है तो ये जो टिफिन है, इस टिफिन के जो रेड डॉट वाला बॉक्स है इसको बिल्कुल एंड में रख दें। If food is left in the tiffin to be feed to poor children, और इस तरह से ये गरीब बच्चों को ये खाना जो बच जाएगा वो पहुंचा दिया जाएगा। Satisfy any principle of management given by the Fayol and one characteristic of management mentioned in the above case. कौन सा प्रिंसिपल जो है, यहाँ पर बहुत सारे प्रिंसिपल हो जाते हैं। सबसे पहले उन्होंने इनिशिएट ले रहे हैं, यहाँ पर देखिए इनिशिएट ले रहे हैं कि गरीबों तक खाना पहुँचना चाहिए। उनमें मैं की भावना नहीं है, उनमें वी की भावना है। वो स्पिरिट द कॉप जो प्रिंसिपल है उसको पूरा कर रहे हैं। एक तरह से वो जब वो अल्कोहल नहीं पी रहे, वो आईडी कार्ड लेकर चल रहे हैं, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं उनमें डिसिप्लिन भी है। इसके अलावा यहाँ पर पर्सोनल जो है वो यहाँ 20 से 25 लोग हैं और एक ग्रुप लीडर है, तो यहाँ पर पर्सोनल जो है इसके बारे में वैसे ज़्यादा नहीं बोला गया, फिर भी आप लिख सकते हैं stability, stability in personnel, personnel में स्टेबिलिटी भी है। और करेक्टरिस्टिक की, ये तो हमारे थे प्रिंसिपल जो फर्स्ट में बोला गया वन प्रिंसिपल, तो आप प्रिंसिपल के लिए बोल सकते हैं। यहाँ पर स्टेबिलिटी ऑफ पर्सोनल है, यहाँ पर डिसिप्लिन है, यहाँ पर इनिशिएटिवनेस है, यहाँ पर हमारे पास स्पिरिट द कॉप है। और मैं इसको रब कर देता हूँ सभी को। हम्म। और इसके अलावा हमें कहता है करेक्टरिस्टिक, करेक्टरिस्टिक क्या है, करेक्टरिस्टिक ऑफ management मेंशन, क्या क्या करेक्टरिस्टिक मेंशन किए गए। सबसे पहले वो टाइम पर आपने देखा होगा वो अपने कस्टमर को हैप्पी चाहते हैं, among the happy and satisfied customer, उनका गोल है, तो वो गोल ओरिएंटेड है, गोल ओरिएंटेड है, ठीक है जी। और वो एक ग्रुप में एक्टिविटी करते हैं जिनका एक ग्रुप लीडर होता है, और सभी एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन भी करते हैं पहुंचाने के लिए, याद होगा आपको। तो यहाँ पर इंटीग्रेटेड फोर्स है, कोऑपरेशन है एक दूसरे के साथ, ग्रुप एक्टिविटी है, ग्रुप एक्टिविटी कर रहे हैं, तो ये सारे हम कह सकते हैं ये करेक्टरिस्टिक हैं हमारे पास इस case study में। अब यहाँ पर कहता है give any two values which are डब्बा वाला want to communicate to society. क्या वैल्यूज हैं? सेंस ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप देखेंगे यहाँ पर किसी सेल्फ मोटिवेटेड पर्सन ने कहा कि आपको सजेशन दिया डब्बे वालों को, और उन्होंने क्या किया उस सोसाइटी के लिए, गरीब लोगों के लिए, जो स्लम एरिया, झुग्गी झोपड़ी जो होती है, उस एरिया के लोगों के लिए इन्होंने वर्क किया और एक सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी कि हर इंसान को खाना मिलना चाहिए। इस चीज़ को देखते हुए उन्होंने गरीबों तक फ्री में खाना पहुंचाने की एक जिम्मेवारी उठाई। ये हम कह सकते हैं सेंस ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है यहाँ पर। अब जो बच्चों तक खाना पहुंच पाए, इसके लिए हम कह सकते हैं एक वैल्यूज़ क्या है, ये टीम वर्क करते हैं। टीम वर्क जो कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कर रहे हैं, ये हमारी सोसाइटी पर हर इंसान को जो भी एक काम कर रहा है, यहाँ पर इन्होंने, यहाँ पर देखिए case study में यहाँ पे दिया गया था कस्टमर एंड मेंबर देर डब्बे वाला I want to guest lecture, जो ठीक है ये तो ऑन या ऊपर था, सॉरी, हाँ यहाँ पर, यहाँ पर कहता है कि हर ऑफिस गोइंग पर्सन को टाइम पर खाना मिल सके। ये अपनी एफिशिएंसी को इस वजह से बढ़ा रहे हैं कि, कि सोसाइटी की एफिशिएंसी बढ़ पाए। तो ये हमारे लिए केस स्टडीज़ थी। आई होप आपको पसंद आई होगी और समझ भी आई होगी। अगर आपको समझ आई है तो आप प्लीज़ लाइक करें वीडियो को। आपके लाइक से हमारा मोटिवेशन बना रहता है। अगर जब लाइक नहीं मिलते तो ये रहता है कि पता नहीं वीडियो कैसी बनी है। आपके लाइक हमें बताते हैं, कमेंट्स हमें बताते हैं कि वीडियो कैसी है। आप अगर अच्छी ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। You are free to choose your option, like और डिसलाइक। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए थैंक यू।